नमस्कार दोस्तों, Siddhant panwar एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का वेलकम करता है। देखिए, आज जो अपना टॉपिक रहेगा वो वोकेबलरी को अपन कवर करेंगे। जो वोकेबलरी का सेशन आज हम बात करने वाले हैं वो है अपना NEWSPAPER और उसके जो न्यूज़ के कॉलम्स होते हैं एंड इसके अलावा जो लेआउट होता है, जो भी न्यूज़ अपन पढ़ते हैं, जैसे एडिटोरियल है, कोई भी आर्टिकल है, स्पोर्ट्स की न्यूज़ होती हैं और बिजनेस टाइप की जो होती हैं, प्लस हेडलाइन जो होती हैं, फर्स्ट पेज जो होता है, लास्ट वन वाला जो पेज होता है, जोडियक साइंस वाले जो पेजेस होते हैं, उन सभी में जो वर्ड्स यूज होते हैं, जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं, अपन उनको ही पढ़ने वाले हैं। तो ये जो अपना सेशन रहेगा इसमें हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो अपना सेशन रहेगा इसमें हम सबसे पहले क्या बात करने वाले हैं कि जो भी वर्ड आपको NEWSPAPER में कहीं पे भी दिखते होंगे, ठीक है, जो NEWSPAPER में आपको कहीं पर भी दिखते होंगे वो सारे ही वर्ड हम क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला जो वर्ड है वो आपको बताया जा रहा है NEWSPAPER। इसका अपन क्या देखेंगे, NEWSPAPER एक एक्रोनिम वर्ड है और यहाँ पे जो लेटर्स हैं न्यूज़ और पेपर के, इन सारों का एक अलग-अलग स्पेलिंग बनता है और उन अलग-अलग स्पेलिंग्स का सभी का अलग-अलग क्या बनेगा, हिंदी मीनिंग बनेगा। तो जो एन होता है वो स्टैंड करता है अपना न्यू, अ, नॉर्थ के लिए, ई जो अपना स्टैंड करता है ईस्ट के लिए, डब्ल्यू स्टैंड करता है वेस्ट के लिए, एस स्टैंड करता है साउथ के लिए, पी स्टैंड करता है प्रेजेंट के लिए, ए स्टैंड करता है एंड के लिए, फिर पी अपना स्टैंड करता है पास्ट के लिए, फिर अपना जो ई है वो इवेंट्स या एवरीडेज के लिए स्टैंड करता है, और जो लास्ट वन जो अपना है आर वो स्टैंड करता है किसके लिए, रिपोर्ट के लिए। तो जो पूरा मीनिंग इसका बनेगा कि चारों दिशाओं की, यानी कि नो-, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट और साउथ, चारों दिशाओं की प्रेजेंट और पास्ट की जो भी घटनाएँ होती है दिन प्रतिदिन की, उन सारों की जो रिपोर्ट तैयार की जाती है वो उस पेपर में अगर आती है एक जगह पे एडजस्ट होकर के, दैट इज कॉल्ड NEWSPAPER। ठीक है, अब ये भी आपको पता है कि NEWSPAPER में बहुत सारे पेजेस होते हैं, नंबर ऑफ पेजेस होते हैं, और जो सारे ही अपने अलग-अलग टॉपिक्स के लिए जाने जाते हैं, अलग-अलग लेआउट के लिए जाने जाते हैं, अलग-अलग हेडलाइंस के लिए जाने जाते हैं। एक कोई विशेष पेज होता है जो एडिटोरियल का होता है, जिसको अपन ओपिनियन बोल देते हैं। इसके अलावा अपना एक कॉमिक होता है, कॉमेडी वाला पेज होता है। इसके अलावा अपना एक जोडियक साइंस वाला पेज होता है, फिर अपना स्पोर्ट्स का पेज होता है और प्रॉपर्टी सेलिंग वाला पेज होता है। ठीक है, तो ये जो सारे पेजेस होते हैं एजुकेशन वाले प्लस एंटरटेनमेंट वाले, इन सारे पेजेस को अपन कवर करेंगे। किस प्रकार से कवर करेंगे कि इनमें जो स्पेलिंग्स मेनली यूज की जाती है, पेपर में भी आ जाते हैं कई बार, एसएससी, बैंक, सीडीएस, एफकैट पेपर्स में आए हुए वर्ड हैं और वही वर्ड मैं यहाँ पे कवर करने वाला हूँ। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले स्पेलिंग।
आज का जो पहला वर्ड है वो है अपना सर्कुलेशन। सर्कुलेशन मीन्स होता है अगर अपन न्यूज़ को देखें, NEWSPAPER को देखें, तो एक जो पर्टिकुलर NEWSPAPER है, जैसे अपन द हिंदू की बात करें, द इकोनॉमिक टाइम्स की बात करें, द हिंदुस्तान टाइम्स की बात करें, द टाइम्स ऑफ इंडिया की बात करें, राजस्थान पत्रिका है, दैनिक भास्कर है, तो इनका जो सर्कुलेशन है मीन्स कहाँ कहाँ तक इनका डिस्ट्रीब्यूशन होता है, यानी कि distribution of number of copies of a paper. कोई भी एक पेपर होता है उसकी जो नंबर ऑफ कॉपीज हैं उनका डिस्ट्रीब्यूशन किस किस एरिया तक हो रहा है, दैट इज कॉल्ड सर्कुलेशन। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड पे अपन बात करते हैं जो कि अपना है एडिशन। एडिशन मीन्स होता है संस्करण या प्रकाशन। किसी भी एक पर्टिकुलर वर्जन का कोई भी NEWSPAPER हो, उसका जो प्रकाशन है, जो उसको प्रिंटिंग का जो काम होता है, किसका, टेक्स्ट का, जो उसका टेक्स्ट का प्रिंटिंग का जो काम हो रहा है, उसका विशेष जो प्रकाशन है वो अपना क्या कहलाता है, एडिशन कहलाता है। क्लियर है यहाँ तक बात? चलिए आगे देखते हैं। थर्ड वर्ड, थर्ड वर्ड जो अपना है दैट इज लेआउट। लेआउट मीन्स होता है way of designing of the news. किस टाइप से अपने को न्यूज को एडजस्ट करना है पेपर में, ये हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है, वर्टिकल भी हो सकता है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के न्यूज को डिफरेंट डिफरेंट सेट्स में डिफरेंट डिफरेंट जगह पे यूज करना ही क्या कहलाता है, लेआउट कहलाता है। नेक्स्ट वन अपना जो देखेंगे दैट इज पेपरेजी। पेपरेजी एक जो फोटोग्राफर होता है जो NEWSPAPER के लिए ही काम करता है, वो एक फ्रीलांसर होता है और वो क्या करता है, जो सेलिब्रिटीज होती हैं across the world, across the country, जो सेलिब्रिटीज होती हैं उनको फॉलो करता है कि उनके हर एक इवेंट को, उनकी एवरीडेज एक्टिविटीज़ को क्या करता है, वो नज़र में रखता है कि फलानी एक्टिविटी इस वाले एक्ट्रेस की हो रही है, फलानी एक्टिविटी इस एक्टर की हो रही है, ये जो सेलिब्रिटी है, जो क्रिकेटर है, जो फुटबॉलर है, ये जो टेबल टेनिस प्लेयर है, ये इस टाइम पे क्या कर रहा है। तो ऐसी एक्टिविटीज़ को जो बंदा फॉलो करता है वो अपना क्या कहलाता है, पेपेरेजी। क्लियर, यहाँ तक बात समझ में आ रही होगी आपको। अगला देखेंगे आप बैक इशू। बैक इशू क्या कहता है आपको कि जब कभी भी कोई भी पुराने NEWSPAPER की, ठीक है, पुराने NEWSPAPER की कोई प्रकाशन किया जाए, यानी कि पुराने NEWSPAPER का कोई भी टुकड़ा हो, कोई भी पेज हो जिसके बारे में अपन अगर बात करते हैं तो वो अपना क्या कहलाता है, बैक इशू। क्लियर यहाँ तक। अगला वर्ड आप देखेंगे जो कि है फैक्ट चेकर्स। अब फैक्ट चेकर NEWSPAPER एजेंसी में ही एक ऐसा पर्सन होता है जो न्यूज के अंदर जो कंटेंट शामिल किया गया है, किसी भी आर्टिकल की बात करें, किसी भी एडिटोरियल की बात करें, किसी भी पेज में यूज करा गया कोई भी एक न्यूज का इंस्टेंस, उसकी शुद्धता को, उसकी सत्यता को, उसकी ट्रुथनेस को जो चेक करने वाला होता है, जो उसको वेरीफाई करता है कि yes this news is absolutely correct and based on the occurrence of events, कि ये रियल में ऐसी घटना हुई है और ये काम जो NEWSPAPER वाले जो कॉरेस्पॉन्डेंस होते हैं, जो संपादक होते हैं, वो क्या करते हैं, इसकी जो न्यूज़ है उसको पहुंचाते हैं फै-, फा-, फैक्ट चेकर्स के पास में। ठीक है, चलिए अगला वर्ड देखते हैं अपना, जो कि है hot off the press. Hot off the press क्या कहलाता है? जैसा कि आपको हॉट से नजर आ रहा होगा कि कुछ भी ऐसी खबरें जो रियली में ही रिसेंटली टाइम में ऑक्यूर हुई हैं, it means news that has been just printed and very new, जो न्यूज़ बहुत ही नई होती है, इट मीन्स रिसेंट टाइम में जो घटित हुई है, ऐसी घटनाओं को अपन क्या बोलते हैं, hot off the press. Clear. अगला वर्ड देखिए, इश्यू। इश्यू को अपन दो तरीके से देखते हैं। फर्स्ट वन जो अपना है as a noun, second one अपना जो है as a verb. As a noun अगर मैं यूज करूं तो इसका मीनिंग क्या बनेगा, कोई भी एक टॉपिक, बात करने का एक भी कोई टॉपिक। इसके अलावा जो अपना issue as a verb use करते हैं, आपने देखा होगा स्कूल के स्टूडेंट्स जब एप्लीकेशन लिखते थे प्लीज इश्यू में माई ट्रांसफर सर्टिफिकेट, तो इश्यू मीन्स होता है जारी करना। किसी चीज को अगर आप जारी करते हैं तो आप क्या बोलेंगे, इश्यू, वर्ब यूज कर। चलिए अगला वर्ड देख लेते हैं, दैट इज ओबिचुअरीज। ओबिचुअरीज एक सेक्शन होता है NEWSPAPER में ही, जो कि उन पर्सन्स के बारे में न्यूज छापता है जो कि रिसेंट टाइम में क्या हो गए हैं, डाइड हो गए हैं, जो मर गए हैं, जिनकी डेथ हो चुकी है, उनके बारे में न्यूज़ जिस सेक्शन में छापी जाती है उसे अपन क्या बोलते हैं, ओबिचुअरीज। क्लियर है यहाँ तक? चलिए अगला देखते हैं। नेक्स्ट वन जो अपना वर्ड है वो है अपना होरोस्कोप। होरोस्कोप मीन्स होता है सेक्शन एक NEWSPAPER का ऐसा वाला जिसमें किसी भी पर्टिकुलर पर्सन के star signs and zodiac signs की भविष्यवाणी की जाती है। भविष्यवाणी बोले तो फोरटेल, या अपन बोल देते हैं उसको क्या, जैसे अपन बोलते हैं ना भविष्यवाणी कर रहा है भाई ये तो, और प्रोफेसाई कर रहा है, प्रोफेसी कर रहा है, भविष्यवाणी निकाल रहा है, फोरटेल कर रहा है, मीन्स भविष्य की बातों को पहले से ही वो बता देता है। ऐसी ऐसी चीजें इस वाले सेक्शन में एडजस्ट की जाती हैं, दैट इज अपना होरोस्कोप। क्लियर। तो चलिए ये कुछ वर्ड्स थे, टेन वर्ड्स थे वोकेबलरी के, बाकी तो सारे नॉर्मल वर्ड थे वो आप सभी को आते होंगे। और मैंने कुछ अच्छे वर्ड्स आपको जैसे ओबिचुअरीज है, होरोस्कोप है, हॉट ऑफ द प्रेस है, ये कुछ वर्ड्स मैंने आपको लर्न कराने के लिए इस सेक्शन को फ्रेम किया है। आई होप आपको ये जो है मेरा इनिशिएटिव पसंद आएगा। अगर आया हो पसंद तो जल्दी से अपने अंगूठे को लाइक बटन की तरफ लेके जाइए और सब्सक्राइब अगर नहीं किया है अब तक तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.